नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजारों की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा कारोबार करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी के साथ कारोबार दर्ज किया जा रहा है और जानकारों का क्या कहना है कि जानकार क्या बता रहे हैं आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है, ये सब आज बाजार की चाल में जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे यहाँ पे नॉन agri कमोडिटीज में सोने और चांदी। आ, सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे कैस्टर सीड से। तो हम देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में कैस्टर सीड का दिसंबर वायदा 6330 पर कारोबार करता नजर आ रहा है। दो फीसदी की करेक्शन आज कैस्टर सीड के दिसंबर वायदे के अंदर बनती नजर आ रही है। हम देख रहे हैं कि आज शाम के कारोबारी सत्र में कैस्टर सीड का वायदा बाजार जो आज सुबह तक पैंसठ सौ के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा था, आज कैस्टर सीड का वायदा बाजार तिरसठ सौ के घरों में कारोबार करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि जितने भी जानकार हैं वो सारे पैंसठ सौ को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट मान रहे थे कैस्टर सीड के लिए, लेकिन अब वो कहीं ना कहीं टूटता नजर आया है। दरअसल अगस्त और सितंबर में कैस्टर oil के जो एक्सपोर्ट्स हैं उनमें पिछले साल के मुकाबले अगर इस साल की कंपैरिजन की जाए तो उनमें गिरावट आई है। और दूसरा, अब गुजरात की बुआई, गुजरात में जो कैस्टर की जो बुआई का रकबा है वो थोड़ा बहुत बढ़ता नजर आ सकता है, जिसका असर हम इस समय कैस्टर सीड के बाजार पर पड़ता देख रहे हैं। तो इन सेंटिमेंट्स के चलते कैस्टर सीड की कीमतों में हाल फिलहाल में नरमी देखने को मिल रही है, लेकिन ओवरऑल रुझान जानकार अभी भी तेजी का ही बता रहे हैं। जानकारों को अभी भी ये लगता है कि कैस्टर सीड आने वाले समय साल के अंत तक तो नहीं, लेकिन नए साल पे के थोड़े मध्य में बात करें अगर जनवरी फरवरी तक की तो 7000 तक का भी लेवल दिखला सकता है। तो कैस्टर सीड में जानकार अभी 7000 का भी लेवल अभी भी लेके चल रहे हैं कि कैस्टर सीड आने वाले दिनों में 7000 का भी लेवल दिखला पाए। यहां से बात करें अगर हम बिनौला खल की, तो बिनौला खल का दिसंबर वायदा देख रहे हैं चौबीस सौ छियासठ पर कारोबार करता नजर आ रहा है, चौबीस सौ पिचानवे का ही लगा चुका है, पौने एक फीसदी की करेक्शन है। हम देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में बिनौला खल का दिसंबर वायदा एक करेक्शन के साथ कारोबार करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि बिनौला खल की कीमतों में भी हमने 2500 के ऊपर के लेवल्स जाते हुए देखे, लेकिन 2600 का लेवल अभी देखने को नहीं मिला है, ब्रेकआउट नहीं मिल पा रहा है, सस्टेनेबिलिटी देखने को नहीं मिली। एक कंसोलिडेशन के अंदर बिनौला खल की कीमतें कारोबार करती नजर आ रही हैं पिछले कुछ समय से। वहीं आज देख रहे हैं कि 2500 का भी जो एक इंपॉर्टेंट लेवल था आज वो टूटता नजर आया है, लेकिन जो एक्सपर्ट्स हैं, मार्केट एक्सपर्ट्स हैं, वो अभी भी बिनौला खल की कीमतों में तेजी का ही रुझान बता रहे हैं कि साल के अंत तक बिनौला खल 2700 या 2800 तक का लेवल दिखला सकता है। वहीं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल साल 2022 में मार्च अप्रैल के दौरान अड़तीस सौ से लेकर 4000 तक का लेवल दिखला सकता है। आपको बता दें कि बिनौला खल की इंडस्ट्रियल डिमांड निकल के सामने आ सकती है तब तक, ऐसा केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया का कहना है। और दूसरा, पोल्ट्री इंडस्ट्री से भी बिनौला खल की अच्छी खासी डिमांड निकल के सामने आएगी। आपको बता दें कि मौजूदा समय में, वर्तमान में, अभी हाल फिलहाल में पशु चारे के लिए जो हरे चारा होता है उसकी कमी देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से जो पशु चारा है वो महँगा हो रहा है धीरे धीरे और जो मिल्क प्रोडक्शन है जिसकी वजह से वो थोड़ा कम देखने को मिल रहा है पशु के अंदर। और बिनौला खली एकमात्र ऐसा उत्पाद है, एकमात्र ऐसा प्रोडक्ट है जिससे जो दूध की मात्रा है, जो फैट दूध की मात्रा है वो बढ़ाई जा सकती है, दूध की क्वालिटी बढ़ाई जा सकती है, पशु चारे के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो हो सकता है कि पशु चारे की तरफ से जो बिनौला खल की डिमांड है वो निकल के सामने है पशु इंडस्ट्री से, पोल्ट्री इंडस्ट्री से, और बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल मांग है वो निकल के सामने आ जाए। तो ओवरऑल रुझान अभी भी हाल फिलहाल में बिनौला खल में तेजी का ही देखने को मिलता रहेगा, ऐसा अभी एक्सपर्ट्स का मानना है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से मसालों की। तो मसालों में देख रहे हैं धनिया का दिसंबर वायदा 8560 पर कारोबार कर रहा है। और बात करें जीरे की, तो जीरे का दिसंबर वायदा 16130 पर है, एक फीसदी की करेक्शन के साथ। और हल्दी का दिसंबर वायदा 7476 पर है, पौने एक फीसदी की करेक्शन के साथ, और पिचासी सौ बानवे का हाई लगा चुका है। हम देख रहे हैं कि आज शाम के कारोबारी सत्र में मसालों में सुबह के मुकाबले एक हल्की सी करेक्शन बनती नजर आ रही है, लेकिन मसालों में जो जानकार बता रहे हैं कि जीरा और धनिया काफी अच्छा प्रदर्शन करते नजर आ सकते हैं। केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक जीरा काफी अच्छा प्रदर्शन करता नजर आ सकता है साल के अंत तक भी और आने वाले साल में भी। उनका मानना है कि जीरे की जो एक्सपोर्ट डिमांड है 20 दिसंबर 2021 के बाद से कुछ निकलनी शुरू हो जाएगी, जो कि फरवरी के जो कि फरवरी 2022 के अंत तक बहुत ही ज्यादा तेज रहेगी। तो ये जो समय होगा जीरे के लिए काफी अच्छा रहेगा ट्रेडिंग के लिए और हाजिर बाजारों में भी, क्योंकि इस दौरान हम देखेंगे कि जो जीरे की जो कीमतें हैं वो काफी ज्यादा ऊपर उठती हुई नजर आएंगी। और अजय केडिया के मुताबिक जीरा इस दौरान 21,000 तक का भी लेवल दिखलाता नजर आ सकता है। बात करें यहाँ से धनिया की, तो धनिया में भी अजय केडिया तेजी की ओर है। धनिया में भी जो फंडामेंटल से मजबूत बनते नजर आ रहे हैं, उनके मुताबिक पिछले दो सालों से लगातार धनिया और जीरा दोनों के जो कैरी ओवर स्टॉक है वो कम होते हुए देखे होते नजर आए हैं। दूसरा, धनिया की जो बुआई है वो भी थोड़ी कम देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से धनिया की जो कीमतें हैं वो भी आगे जाके और तेज देखने को मिल सकती हैं। अजय केडिया के मुताबिक धनिया साल 2022 में 12,000 तक का भी लेवल दिखलाता नजर आ सकता है। वहीं पे उनका हल्दी के ऊपर कुछ इस प्रकार के एनालिसिस रहा है कि हल्दी में हमने जो कीमतें हैं एक सीमित दायरे में देखी, निचले स्तर पर जाती हुई देखी है। हालांकि आज कुछ हल्दी की कीमतें कुछ तेजी के साथ कारोबार करती नजर आ रही हैं, लेकिन हल्दी की कीमतों में पहले वाली बढ़त देखने को नहीं मिल रही है।
तो अजय केडिया के मुताबिक हल्दी की कीमतों को तब तक सपोर्ट नहीं मिलेगा जब तक हल्दी की बहुत ही अच्छी खासी एक्सपोर्ट डिमांड यानी कि निर्यात मांग निकलकर सामने ना आ जाए। हालाँकि हल्दी की जो निर्यात मांग है अभी भी है, सर्दियों में भी थोड़ी खपत बढ़ जाती है क्योंकि सर्दियों में लोग नज़ला, खांसी जुकाम बचने के लिए आयुर्वेद का इस्तेमाल करते हैं और आयुर्वेद में हल्दी को रामबाण माना जाता है सर्दी खांसी जुकाम भगाने के लिए। तो थोड़ी बहुत खपत तो बढ़ती है, लेकिन उतनी तेजी देखने को नहीं मिल पाएगी जितनी तेजी धनिया और जीरे में देखने को मिलेगी। अभी हाल फिलहाल में जो एक्सपर्ट्स बता रहे हैं हल्दी में, वो सतहत्तर सौ, अठहत्तर सौ का लेवल बता रहे हैं कि हल्दी इन लेवल्स को अचीव करती नजर आ सकती है। जिस हिसाब से हल्दी में अब छुटमुट तेजी बनती नजर आई है तो 7700 और 7800 के भी लेवल्स दिखा दे तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से ग्वार कॉम्प्लेक्स की। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि ग्वार गम का दिसंबर वायदा इस समय जो कारोबार करता नजर आ रहा है वो ग्यारह पर है हल्की सी बढ़त के साथ, और ग्वार सीड का दिसंबर वायदा 6327 पर कारोबार करता नजर आ रहा है आधे फीसदी की तेजी के साथ। हम देख रहे हैं कि शाम की कारोबारी सत्र में ग्वार का वायदा बाजार जो हमने रिसेंटली बहुत ही अभी हाल फिलहाल के अंदर तेरह हजार ग्वार गम का जो वायदा था तेरह हजार के ऊपर निकलता देखा था, अब वही ग्वार गम कहीं ना कहीं अब लुढ़कता नजर आ रहा है, फिसलता नजर आ रहा है। इसी के साथ साथ हम देख रहे हैं कि ग्वार सीड की भी जो कीमतें हैं वो भी अब नीचे के नीचे से नीचे की ओर गिरती नजर आ रही हैं। ग्वार कॉम्प्लेक्स के अंदर बड़ी तेजी से बिकवाली का दौर देखने को मिल रहा है। इसके कुछ कारण बनते नजर आ रहे हैं, उन पर नजर डाल लेते हैं। सबसे पहला तो ये है कि ग्वार पर जो एएसएम, जो EASM है, जिसको हम इवेंट बेस्ड सर्विलेंस मार्जिन भी कहते हैं, वो एनसीडीएक्स एक दिसंबर तक के लिए बढ़ा दिया गया है, जिसकी वजह से ग्वार की जो कीमतें हैं उनमें एक बिकवाली का दौर देखने को मिल रहा है। और ग्वार के अंदर हालाँकि ये बात भी, इस बात से भी मुकरा नहीं जा सकता है कि ग्वार ने काफी अच्छा मुनाफा भी कमाया है कारोबारियों को, चाहे हाजिर कारोबारी हो या फिर वायदा कारोबारी हो, दोनों ही कारोबारी को ग्वार ने काफी अच्छा लेवल भी दिखलाया है। लेकिन अगर बात करें अपने एक्सपर्ट की, जो कि केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया हैं, उनके मुताबिक ग्वार सीड में खरीदारी करने या फिर इसका ट्रेंड देखने के लिए कम से कम आपको चौवन सौ के स्तर का वेट करना चाहिए, क्योंकि इस बार साल 2021 में ग्वार की अंदर जो कीमत, जो तेजी बनी थी उसको कह सकते हैं कि जस्टिफाइड नहीं थी एक तरह से। जिस हिसाब से फंडामेंटल्स थे उनके हिसाब से अगर तेजी देखी जाए तो ये जो तेजी है बहुत ज्यादा है। आपको बता दें कि जनवरी 2021 से अगर अब तक की बात करें तो ग्वार गम ने लगभग 105% फीसदी से ज्यादा की तेजी दिखा दी है, जो कि किसी भी कमोडिटी के लिए, सिर्फ ग्वार की बात नहीं है, किसी भी कमोडिटी के लिए बहुत बड़ी बात है, 100% से भी ज्यादा का उछाल दे देना। और ऐसा नहीं है कि markets के अंदर ग्वार गम के जो ऑल्टरनेटिव्स हैं, अच्छे विकल्प हैं, वो मौजूद नहीं है, वो भी मौजूद हैं। और अगर किसी भी इंडस्ट्री के लिए जो कॉस्टिंग price है, उनके लागत का वो बढ़ता है तो वो जो कंपनीज होती हैं, इंस्टीट्यूशंस होते हैं, वो दूसरी ऑल्टरनेटिव्स की ओर जाते हैं। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखना काफ़ी ज़रूरी है। हालाँकि इंटरनेशनल मार्केट में crude के प्राइसेस का असर ग्वार की कीमतों पर ज़रूर पड़ता नजर आया था, लेकिन इसको एक स्पेकुलेशन ही कहा जा सकता है, कोई ज़्यादा फंडामेंटल तेजी वाली इसको नहीं कहा जा सकता, क्योंकि फंडामेंटल्स तेज थे लेकिन इतने भी नहीं थे कि ग्वार की जो कीमतें हैं वो इतनी ज़्यादा जाती नजर आए। अजय केडिया के मुताबिक ग्वार गम में 9500 से 9800 के स्तर आने का इंतजार करना चाहिए और फिर मार्केट को देखना चाहिए। और उनके मुताबिक ग्वार गम में ग्वार सीड के मुकाबले ज़्यादा तेजी देखने को मिल सकती है। तो अभी हाल फिलहाल में ग्वार की कीमतों को पहले अभी वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाएँ, ऐसा भी अजय केडिया का कहना है। और फिर उसके बाद मैं जो आपको लेवल्स बताएँ उन लेवल्स का वेट करें, फिर ग्वार की मार्केट को देखेंगे ट्रेंड कहाँ जा रहा है, उसके बाद ही अपनी कोई रणनीति बनाएँ। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से अब सोयाबीन की। सोयाबीन का यहाँ पे दिसंबर वादा देख रहे हैं 5911 पर कारोबार कर रहा है, 6055 का हाई लगा चुका है। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन की कीमतों में अचानक से शानदार बढ़त बनती नजर आई है। जो सोयाबीन इक्यावन सौ बावन सौ तक भी नीचे गिरती नजर आई थी, बुआई के समय जो 11000 पर थी, 12000 तक के भी लेवल्स देखने को मिले थे और फिर वो एकदम से धड़ाम होके आधे से भी कम में जाती नजर आई थी कीमतें इसकी। अब वही सोयाबीन एक बार फिर से तेजी की ओर जाती नजर आ रही है। हालाँकि जो लेवल्स हैं बुआई के समय वाले देखने को नहीं मिल रहे हैं 11000 12000 वाले, लेकिन जो लेवल्स हैं अभी भी उनमें तेजी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि सोयाबीन की कीमतों में जो तेजी बनी है उसके कुछ मुख्य कारण हैं, उन पर एक नजर डाल लेते हैं। सबसे पहला तो ये कि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर, अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अंदर सोयाबीन की जो डिमांड है और जो कीमतें हैं और जो मांग है वो बढ़ चुकी है, जिसका असर सोयाबीन की कीमतों पर डोमेस्टिकली हम भारत में देख रहे हैं। दूसरा, भारत के अंदर भी सोयाबीन की जो मांग है वो निरंतर लगातार बनी हुई है बावजूद आवकों के। आवकों का प्रेशर भी हमने मंडी पर आते हुए देखा, लेकिन सोयाबीन हाथों हाथ बिक गई, बची नहीं। ऐसा नहीं हुआ कि सोयाबीन कई दिनों तक मंडी प्रांगण में पड़ी रही है और उसका कोई खरीदार देखने को नहीं मिला है। सोयाबीन की डिमांड है, अच्छी खासी है और इसी को देखते हुए किसानों ने सोयाबीन को होल्ड भी करना शुरू कर दिया है, जिससे कि उन्हें अच्छा मुनाफा मिल सके। क्योंकि किसानों का कहना है कि शुरुआत में सरकार ने जो सोयाबीन को लेकर सोया खली का आयात करने का फैसला लिया था वो किसानों के साथ नाइंसाफी थी, ऐसा किसानों का कहना है। और दूसरा, इस बार सोयाबीन की जो फसलें हैं बड़े पैमाने पर खराब भी होती नजर आई हैं, जिसका असर साफ-साफ सोयाबीन की कीमतों पर अब हम पड़ता हुआ भी देख रहे हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोयाबीन की डिमांड तेज होना, भारतीय बाजार में सोयाबीन की डिमांड तेज होना, सोयाबीन प्लांटों से और तेल मिलों से सोयाबीन की मांग निरंतर बने रहना और ब्राजील और अर्जेंटीना जैसे देशों में जो सोयाबीन के बड़े उत्पादक और निर्यात देशों में से एक हैं, वहां पर सोयाबीन का जो उत्पादन है कम होने के खबरों के चलते और अमेरिका में भी जो मुख्य उत्पादक राज्य हैं सोयाबीन के, वहाँ भी उम्मीद से कम ही सोयाबीन की, सोयाबीन के उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा है। तो इन सभी आंकड़ों के चलते, खबरों के चलते, फैक्ट्स और फिगर्स के चलते वर्तमान में भारतीय सोयाबीन की कीमतों में तेजी बनती नजर आ रही है। और जो किसानों ने अब सोयाबीन को स्टॉक करना, होल्ड करना शुरू कर दिया है, क्योंकि किसानों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है इस बार सोयाबीन की कीमतों के लिए, क्योंकि किसानों ने महँगा बीज खरीदकर सोयाबीन की बुआई की थी और उसकी लागत निकालने के लिए किसान अब सोयाबीन को होल्ड करके चल रहे हैं। क्योंकि अगर सोयाबीन की जो आवकें हैं लगातार मंडी में अच्छी बनी रहती हैं तो सोयाबीन का जो दाम है वो किसानों को नहीं मिल पाएगा, इसलिए किसानों ने अब सोयाबीन को होल्ड करके चलना शुरू कर दिया। ज़्यादातर किसान अब साल 2022 के मार्च अप्रैल तक ही अपनी सोयाबीन निकालेंगे, तो किसानों का अभी यही कहना है। और हो सकता है कि हम सोयाबीन की जो कीमतें हैं उनको और अच्छा उछलता हुआ भी देखें हाजिर और वायदा बाजारों के अंदर। वहीं अजय केडिया के मुताबिक सोयाबीन बासठ सौ से तिरसठ सौ का लेवल टच करती हुई नजर आ सकती है साल 2022 की शुरुआत में भी। तो ओवरऑल रुझान अभी हाल फिलहाल में साल 2021 के अंत तक और 2022 के स्टार्टिंग में अभी हाल फिलहाल में मीडियम टर्म की बात की जाए तो ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। सोयाबीन के लिए हमने अपने चैनल्स पर काफ़ी सारे वीडियोस भी अपलोड की हुई हैं, विश्लेषण भी किया हुआ है, आप वो रिपोर्ट्स भी जाकर देख सकते हैं। कुछ दर्शक जुड़े हैं हमारे साथ, उनका सवाल ले लेते हैं जिनका सवाल लगातार आ रहा है। अक्षरा नायक जी हैं जिनका सवाल चने को लेकर आ रहा है, चने में क्या करना चाहिए। अक्षरा जी, हमने चने की एक रिपोर्ट डाली हुई है कर्नल अजय जी का, उस पर पूरा पूरा विश्लेषण है कि चने में आगे क्या करके चलना सही रहेगा। आप उनकी वो रिपोर्ट जाकर पूरी देख सकती हैं, हमने वो पहले से ही अपलोड की हुई है। तो चने में आगे जाके कैसा रुझान रहेगा, क्या कीमतें रहेंगी, स्टॉक करके चलना सही रहेगा, ये पूरी जानकारी उस वीडियो में दे रखी है, तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो हमारे YouTube channel market times TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिलहाल बाजार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।